हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो से हम स्टार्ट करने वाले हैं Class 10th Maths की Multiple Choice Question series, जो कि चैप्टर वाइज होगी। तो पहले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे फर्स्ट चैप्टर यानी कि जीएसटी से रिलेटेड कुछ Multiple Choice Questions। इसके अलावा मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री के Multiple Choice Questions के वीडियोस ऑलरेडी बना चुका हूं, तो आपने अगर अभी तक वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पे जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद फर्स्ट क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है IGST is 50% of total GST on intrastate purchase। तो सबसे पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि IGST इंट्रास्टेट परचेज पे होता ही नहीं है, तो यानी कि ये ऑप्शन तो गलत हो जाएगा। 50% of total GST on intrastate purchase, तो आपको पता है IGST जो होता है वो इंटीग्रेटेड जीएसटी होता है, वो टोटल जीएसटी ही होता है, तो 50% तो होगा नहीं, that will be 100%। और इंट्रा स्टेट पे वो होता नहीं है, तो ये वाला ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। It is 100% of total GST on inter state purchase. जब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में परचेज होता है तो वहाँ पे IGST लगता है और IGST टोटल जीएसटी के बराबर होता है, यानी कि उसका 100% होता है। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। सेकंड क्वेश्चन हमारे पास है CGST on a product worth rupees 20,000 is rupees 1200, are rate of GST on the product। तो प्रोडक्ट पे जीएसटी का रेट क्या होगा? तो यहाँ देखिए CGST दिया हुआ है 1200, तो इसका हम परसेंटेज टर्म में निकाल लेते हैं। तो परसेंटेज कैसे निकालेंगे? 1200 divided by 20,000, correct, into 100। तो आप यहाँ पे कैंसिल कर सकते हो, 0 0 0 and that is equal to 6%। अब आप गलती से 6% पे टिक मत कर दीजिएगा, because ये CGST है। तो CGST क्या होता है? हाफ होता है, हाफ होता है CGST और हाफ होता है SGST। तो टोटल जीएसटी कितना हो जाएगा? 12%। तो इसका ध्यान रखिए, CGST जो होता है टोटल जीएसटी का हाफ होता है। So the answer will be 12% not 6%। तो यहाँ पे ये गलती आप प्लीज मत कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है GST on a product worth rupees 500 is 12%। तो जीएसटी जो दिया हुआ है 12% दिया हुआ है। The tax received by central government, तो देखिए 12% जीएसटी है तो सेंट्रल गवर्नमेंट को कितना मिलेगा? 6%, करेक्ट। तो 6% जो होगा 500 का, वो आप कैलकुलेट कर सकते हो, that is 6 by hundred into 500। तो ये बहुत आसान सा क्वेश्चन था, that is equal to rupees 30। So correct answer is rupees 30। So simple सा ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है net tax paid by dealer to the government is. तो नेट टैक्स कितना पे करता है? तो ध्यान रखिए जो टैक्स जो डीलर है उसको पे करना पड़ता है जो प्रोडक्ट को खरीदता है, तो उसको हम कहते हैं इनपुट टैक्स। उसको हम क्या कहते हैं? Input tax. और जब वो सामान बेचता है तो उसको जो टैक्स मिलता है उसको हम कहते हैं आउटपुट टैक्स। तो इनपुट टैक्स तो पहले ही पे कर चुका है, अब आउटपुट टैक्स उसको मिला है, तो जो रिजल्टेंट टैक्स होता है जो बाकी उसको पे करना होता है, that is output minus input tax. ध्यान रखिए this is output minus input tax. तो ये आपका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है which of the following statement is not true. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट गलत है? तो पहला है CGST is paid on intra state purchase, तो क्या ये सीजीएसटी इंट्रा स्टेट परचेज पे पे किया जाता है? बिल्कुल सही है। SGST is paid on intra state purchase, ये भी सही है। IGST is paid on intra state purchase, तो अभी मैंने आपको बताया ये स्टेटमेंट गलत है, इंट्रा स्टेट में आईजीएसटी नहीं पे किया जाता है, वो इंटर स्टेट में किया जाता है। सो this will, जो गलत स्टेटमेंट है हमको वही पता करने थे। So option C will be your answer. GST is not paid on intra state purchase, तो ये तो गलत होगा, चाहे वो इंट्रा स्टेट हो या इंटर स्टेट हो, जीएसटी तो आपको पे करना ही पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, a shopkeeper buys a product and sells it to make some profit for the shopkeeper. तो सामान खरीदता है और बेचता है ताकि उसको प्रॉफिट हो, तो क्या होगा? Input GST is more than output GST, input GST is more than output GST. तो यहाँ पे देखिए इसको करेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ पे लेस कर लीजिएगा, एक में लेस हो जाएगा एक में मोर हो जाएगा। तो पहला है input GST is more than output GST, दूसरा है input GST is less than output GST, तीसरा input GST is equal to output GST और चौथा है डेटा इनएडिक्वेट, यानी कि हमको पता नहीं है। देखिए यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ कॉमन सेंस यूज करना है। जब आप कोई सामान खरीदते हो और उसको बेचते हो तो आपको प्रॉफिट होता है, इस यहाँ पे लिखा हुआ है कि उसको प्रॉफिट होता है। तो अगर आपको प्रॉफिट होता है इसका मतलब आपने खरीदा वो कम अमाउंट में है, तो जब आपने खरीदते हुए जो जीएसटी दिया हुआ है वो इनपुट जीएसटी होगा, और जब आप बेच रहे हो ज़्यादा में बेच रहे हो यानी कि आउटपुट जीएसटी उस समय आपको मिलेगा। तो जब जितने ज़्यादा अमाउंट में आप बेचोगे उतना ज़्यादा आपको जीएसटी मिलेगा, यानी कि आउटपुट जीएसटी क्या होगा, इनपुट जीएसटी से ज़्यादा होगा। और you can say input GST is less than output GST. तो option B will be the correct answer. इसको मोर की जगह लेस कर लीजिएगा, तो input GST is less than output GST. So this will be the correct answer. तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, GST on a machine worth rupees five thousand is eighteen percent. तो हमारे पास एक मशीन है, उस पर जो जीएसटी लग रहा है वो 18% लग रहा है। Tax received by state government in intra state purchase of four such machines. तो चार मशीन्स हमको खरीदनी है, तो इंट्रा स्टेट परचेज है और क्योंकि 18% उस पर जीएसटी है और यहाँ पे किसके बारे में पूछा गया, स्टेट गवर्नमेंट के बारे में, यानी कि एसजीएसटी पूछा गया, तो कितना परसेंट हो जाएगा, 9%। तो 9% कितना होगा 5000 का, that is nine by hundred into five thousand. लेकिन ये तो एक मशीन पे होगा, यहाँ पे इस चीज़ का ध्यान रखना आपके लिए ज़रूरी है, ये होगा एक मशीन पर। हमने कितनी ऐसी मशीन्स खरीदी हैं, फोर मशीन्स खरीदी हैं, तो उसका क्या हो जाएगा, फोर टाइम्स हो जाएगा। तो आप सीधा इसको सॉल्व कर लीजिएगा, तो ये सीधे सीधे सॉल्व हो जाएगा। तो fifty into four that is two hundred into nine that is eighteen hundred rupees. तो आंसर आ जाएगा आपका रुपीज़ एटीन हंड्रेड। तो बहुत ही आसान ये क्वेश्चन था आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, MRP of a cell phone is rupees 12,000 sold within Uttarakhand at a discount of 30%. If GST on the product is 18%, GST received by central government. तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो ध्यान रखिए, जब MRP 12,000 दी है और 30% डिस्काउंट दिया, तो पहले डिस्काउंटेड प्राइस आपको निकालना होगा, तो जिस पे हमको टैक्स देना पड़ेगा। तो डिस्काउंटेड प्राइस उसको हम पी से डिनोट कर लेते हैं, तो डिस्काउंटेड प्राइस कितना होगा, दैट इज थर्टी परसेंट तो डिस्काउंट मिलेगा, तो थर्टी परसेंट कम कर दीजिए तो ये हो जाएगा सेवेंटी परसेंट ऑफ ट्वेल्व थाउजेंड। तो सेवेंटी बाई हंड्रेड हम डायरेक्ट कर सकते हैं इस तरीके से इंटू ट्वेल्व थाउजेंड, तो इसको आप कैंसिल कर लीजिएगा, तो दैट इज एट फोर जीरो जीरो, तो कितना आ रहा है रुपीज़ एट थाउजेंड एंड फोर हंड्रेड। अब एटीन परसेंट यहाँ पे क्या मिल रहा है हमको, यहाँ पे लग रहा है जीएसटी, लेकिन हमको क्या निकालना है, GST received by central government, यानी कि सीजीएसटी पता करना। तो सीजीएसटी कितना हो जाएगा, मात्र नाइन परसेंट, तो नाइन परसेंट आपका सीजीएसटी होगा। तो सीजीएसटी कितना मिलेगा हमको, that will be equal to nine percent, किसका, एट फोर जीरो जीरो का, ट्वेल्व थाउजेंड का मत कर देना। तो nine by hundred into eight four zero zero, तो ये देखिए सिंपली कैंसिल हो रहा है, तो this is four into nine thirty six and nine into eight seventy two plus three that is seventy five, that is seven fifty six will be your correct answer. तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, रुपीज़ सेवन फिफ्टी सिक्स। बहुत ही आसान ये भी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, CGST collected by sale of a product is rupees two seven zero zero, तो इतना सीजीएसटी हमने कलेक्ट किया है। If rate of GST is eighteen percent, तो जीएसटी का रेट कितना बोला है, eighteen percent. What is the amount paid to buy the product, तो प्रोडक्ट को खरीदने के लिए कितना अमाउंट पे किया गया होगा। तो देखिए यहाँ पे सीजीएसटी हमने कलेक्ट किया टू सेवन जीरो जीरो, तो ध्यान रखिए क्योंकि ये सीजीएसटी है, टोटल जीएसटी एटीन परसेंट है, तो सीजीएसटी कितना होगा, नाइन परसेंट। तो मान लेते हैं प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो रुपीज़ एक्स है, तो एक्स क्या हो जाएगा, एक्स का कितना परसेंट है, नाइन परसेंट होगा टू सेवन जीरो जीरो। तो ध्यान रखिए नाइन परसेंट ऑफ एक्स यानी कि nine by hundred into x is equal to two seven zero zero. तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये ध्यान रखिए that is equal to two seven zero zero into hundred divided by यहाँ पे हो जाएगा नाइन, तो यहाँ पे कैंसिल कर सकते हो आप, तो that is equal to thirty thousand. तो अब ध्यान रखिए थर्टी थाउजेंड तो उसका प्राइस है, प्लस आपको एटीन परसेंट जीएसटी भी रखना है, तो एटीन परसेंट ऑफ थर्टी थाउजेंड आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, तो that will be equal to eighteen by hundred into thirty thousand, और ये हो जाएगा आपका, आप इसको कैंसिल कर लीजिए, तो that will be equal to five four zero zero. तो आपको जो अमाउंट पे करना पड़ेगा दैट इज थर्टी थाउजेंड जो उसका प्राइस है, प्लस फाइव फोर जीरो जीरो जो आपको जीएसटी पे करना है, तो that is thirty thousand, thirty five thousand हो जाएगा फोर हंड्रेड, तो thirty five thousand four hundred will be your answer. तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है जो कि लास्ट क्वेश्चन है, mark price of TV is one five six eight zero including GST. तो ध्यान रखिए इंक्लूडिंग जीएसटी है। The rate of GST On it is 12% the amount of CGST। आपको CGST पता करना है। तो देखिए ये इंक्लूडिंग GST है, तो इसका मतलब मान लेते हैं उसका जो प्राइस है वो X मान लेते हैं हम, करेक्ट। तो X प्लस GST कितना हो जाएगा, 12% ऑफ X, यानी कि 12 बाई हंड्रेड एक्स, वो कितना दिया आपको 15680। अब आप इसको ऐड कीजिए तो कितना हो जाएगा, hundred x plus twelve x, यानी कि hundred and twelve x by hundred is equal to one five six eight zero. अब आप क्या करोगे, अब आप यहाँ पे x की वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो x इक्वल टू कितना हो जाएगा हमारे पास, that is one five six eight zero into hundred divided by one one two, यानी कि 112। तो आप इसको कैंसिल कर सकते हो बहुत इजीली। तो आप इसको 2 से कैंसिल कीजिए या 4 से कर लीजिए डायरेक्ट, तो 4 से डायरेक्ट कैंसिल हो जाता है। तो 4 2 8, यहाँ पे 28 हो रहा है, यहाँ पे देखिए 4 थ्री ज़ा ट्वेल्व प्लस नाइन ज़ा थर्टी सिक्स एंड फोर टू ज़ा एट, तो ये थ्री नाइन टू ज़ीरो हो रहा है। आप चाहे तो इसको फिर से 4 से कैंसिल कर लीजिए, तो 7 टाइम्स आ रहा है, ये हो रहा है आपका, अ, 9 टाइम्स 8 टाइम्स एंड 0। नाउ आप 7 से इसको कैंसिल कर सकते हो, डिवाइड हो रहा है 7 से, तो 7 1 और 4, ये हो रहा है 140, तो ये हो रहा है वन फोर ट्रिपल ज़ीरो। तो रुपीज़ एक्स की जो वैल्यू आ रही है that is one four triple zero. अब आपको क्या पता करना है, सी जी एस टी। तो सी जी एस टी कितना होगा, जी एस टी कितना है, 12% है, तो सी जी एस टी कितना हो जाएगा, 6%। तो 6% ऑफ वन फोर ट्रिपल ज़ीरो आपको पता करना है, तो कितना हो जाएगा, वन फोर ट्रिपल ज़ीरो का 6% यानी कि six by hundred into one four triple zero. तो इसको आप कैंसिल कर लीजिए, तो कितना हो जा रहा है, 840। तो करेक्ट आंसर इज रुपीज़ 840। तो आई होप कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। So this is all in this video. अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं, कोई भी डाउट्स हैं, तो आप मुझे कमेंट्स, फेसबुक, इंस्टाग्राम कहीं पर भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बैंकिंग से रिलेटेड कुछ Multiple Choice Questions। So see you in the next lecture. Thank you very much.